नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स लेकर आया हूँ जिनको सुनकर आपको विश्वास नहीं होगा और आपके मुँआ से निकलेगा कि ऐसा भी होता है तो वीडियो को अंतक जरूर देखे क्योंकि आपको एक बार नहीं बार बार आश्रे च सकत करने वाले एक से बढ़कर एक फैक्ट्स आएंगे तो इस सरंखला में जो एक नमर पे है वो है तास के पतों से समझे आपने तास जरूर खेली होगी या खेली नहीं तो देखी जरूर होगी तो आपको पता होगा कि तास के पतों में चार राजा होते हैं जिनकी आकरती एक सी होती है और उन राजाओं में एक राजा होता है जो बिना मूच वाला होता है जबकि तीन राजा मूचूं वाले होते हैं दिमाग पर जोड़ दोगे तो आपके भी ये समझ में नहीं रहेगा नहीं गया ना अपना ध्यान ये राजा है लाल पान का जिसको king of hearts भी कहते है इसको देखोगे तो इस राजा की केवल मुझे नहीं है बाकी तीनों राजाओं के मुझे होती है दरसल शुरू में सभी राजाओं के मुझे होती थी लेकिन एक बार कार्ड बन रहे थे तो designer मुझे लगाना भूल गया और तब से ये ऐसा ही चल रहा है दूसरे नमबर पर आता है एक अलग facts आपके घरवालों ने कभी आप आपने पैसे मांगे तो ये जवाब तो कभी ना कभी आपको मिलाई होगा यहाँ पैसों के कोई पेड नहीं लगते है या यूंकी पैसों के कोई बारिश नहीं हो रही है यहाँ जो मैं तुमें दिया दूँ पैसे लेकिन ब्रमांड में कोच जगे ऐसी भी है जहाँ पैसे छोड़िये diamond या hero की बारिश होती है ब्रमांड में सनी और ब्रश्पती ऐसे दो ग्रे है जहाँ hero की बारिश होती है साइन्टिस्टों का कहना है कि इन दोनों गरहों पर वायूमंडल का दाब बहुत अधिक होता है जिशें वहाँ वायूमंडल में उपस्तित methane जो गेस है वो तूटकर carbon और hydrogen में तूट जाती है और इस carbon से हीरा बनने लगता है और इन हीरों का आकार बहुत बड़ा होता है जिस परकार धर्टी पर बारिश होती है तब पानी जमकर ओलों का रूप ले लेता है उसी परकार वहाँ methane गेस, carbon और hydrogen में तूटकर carbon हीरे का रूप ले लेता है और ओलूं की तरह इन दो गरों पर हीरे बरसते है और कई हीरे इतने बड़े होते हैं कि वो चटान का रूप ले लेते है तीसरी नमबर पर आ रहा है एक ऐसा सक्ष जिनकी कहानी सुनकर आप अपना सर पकड़ लोगे कि कोई इतना भग्यसाली भी होता है आज संसार में परमानो बमों का डर्चारूं ओर है और हो भी क्यों नहीं क्योंकि जहां भी परमानो बम गिरता है वहां सब कुछ तबाह हो जाता है लेकिन अब मैं जिस महासे की बात करने वाला हूँ उस पर दो बार परमानो बम से हमला हुआ और दोनों इबार बच गया इस भाग्य साली वेक्ति का नाम है सुटो मी यामागुची जो कि जापान के है 6 अगस्ट 1945 को बिजनिश के सिलसले में वो हिरोशिमा गए वे थे और अचानक उसी समय अमेरिका ने हिरोशिमा पर परमानो बम गिरा दिया जिसे उनका चेरा और हात जुलश गए उसके बाद में वो वापस अपने घर नागासा की चले गए जहां फिर 9 अगस्ट 1945 को परमानो हमला हुआ लेकिन सोब भग्य से वे सुरक्षे जगे पे थे और बच गए लेकिन उनका घर पूरी तरह तबाह हो गया अब इससे बड़े किसमत वाला तो साहिधी दुनिया में कोई होगा कुछ लोग मोटा पे से परिसंद रहते हैं लेकिन आपको यह जानकर आश्री होगा कि धरती पर एक जानवर ऐसा भी है जिसका रोज 90 किलो वजन बढ़ता है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना उस जानवर का नाम है ब्ल्यू वेल एक जवान ब्ल्यू वेल की बात करें तो उसका बजन लगबग 140,000 किलो ग्राम तक होता है और उसके बच्चे का बजन रोज 90 किलो ग्राम तक बढ़ता रहता है अंत में जो पांचमा फैक्ट है वो भी आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि ऐसा नहीं हो शकता आपने सुना होगा आपने देखा होगा और आपके साथ भी होगा कि जब किसी लड़के और लड़की की सगाई होती है तो उसमें रिंग दी जाती है पेरिंग पहना ही जाती है और उसी के बाद में उनकी साधी होती है और एक साथ जिगों यापन करते है लेकिन जो मैं अब कहने वाला हूँ उसको सुनकर आपको जरूर आश्रे होगा क्यूंकि एक ऐसा पक्षी संचार में है जस बिलकुल ऐसी ही पक्षी का नाम है पेग्विंज पेग्विंज पुरी लाइप के लिए एक ही पार्टनर को चुनते है और अपनी पशंद की पेग्विंज को पाने के लिए मेल पेग्विंज जो होता है वो फिमेल पेग्विंज को सबसे इश्मूत और गोलाकार पत्र दिता है और यदि फिमेल पेगविन को ये पशंद आ जाए तो वह उसे गोसले में रख लेती है और तब जाकर दोनुँ शाथ रेना प्रारंब करते है इस परकार आज हमने 5 अमेजिंग फेक्ट्स देखे मुझे पूरा विश्वास है कि आपको पसंद आएगा यदि पसंद आ रहा है तो इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न मुले और अपने दोस्तों से भी यही करे एक नए वीडियो के साथ हम फिर हजरोंगे तब तक के लिए धन्यवाद, जैन